तो भाई ओलंपिया का आगाज़ हो चुका है और मैं आपके लिए बहुत ही खतरनाक अपडेट्स लेके आया हूँ, जो कि बहुत ही लेटेस्ट अपडेट्स है ओलंपिया के थ्रू। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा किन एथलीट्स को कौन सा trunk number मिला है और उनकी करंट फिजिक के अपडेट में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले अपडेट आ रहा है हमारे Bhuwan chouhan की तरफ से। दोस्तों इनको इनका ट्रंक का नंबर मिल चुका है। तो दोस्तों इनका ट्रंक का नंबर है नंबर एट। देखते हैं कि ये नंबर इनके लिए कितना लक्की साबित होता है। बाकी इनकी करंट फिजिक अपडेट भी दोस्तों आप देख सकते हो। इनकी करंट कंडीशन कितनी अच्छी लग रही है, शोल्डर कितने वाइड लग रहे हैं, थ्री डी लुक दे रहे हैं, एप्स और कोर एरिया बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बाकी देखते हैं जब स्टेज पे आएंगे तो कैसी परफॉर्मेंस देते हैं। दोस्तों अब हम बात करेंगे हमारे अगले अपडेट की, जो कि आ रहा हमारे nick Walker की तरफ से। दोस्तों nick Walker को भी उनका ट्रंक का नंबर मिल चुका है और उनका जो ट्रंक का नंबर है वो है नंबर फोर्टीन। मुझे लगता है इनके लिए लक्की साबित हो सकता है। बाकी इनकी तरफ से इनका करंट फिजिक अपडेट दोस्तों आ चुका है, जो तो भाई आप खुद देख सकते हो कितने ज़्यादा डेंजरस लग रहे हैं अभी, कितना ज़्यादा मसल मास इनके पास है, साथ ही बॉडी कितनी ड्राई लग रही है, कितनी श्रेडर लग रही है, एप्स भी क्लियर रूप से विजुअल हो रहा है। बाकी लेग्स की कंडीशन दोस्तों आप देख सकते हो, एक एक मसल क्लियर रूप से विजुअल हो रही है। बाकी मुझे लगता है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं और ये जब कार्ब लोड करेंगे तो दोस्तों इनकी मसल और भी ज़्यादा फुलर दिखेगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं हमारे अगले अपडेट की, जो कि यार हमारे keone pearson की तरफ से। दोस्तों इनका भी करंट फिजिक अपडेट और ट्रंक का नंबर आ चुका है। तो इनका ट्रंक का नंबर दोस्तों ट्वेंटी फोर और अब इन्होंने अपनी करंट फिजिक भी हमारे साथ शेयर की है। तो आप खुद देख सकते हो भाई कितने ज़्यादा डेंजरस लग रहे हैं अभी, मसल मास कितना ज़्यादा है, बाइसेप्स की पीक एंड लेग्स प्लस इनका जो वैक्यूम है बहुत ही अच्छा लग रहा है। बाकी देखते हैं दोस्तों ये क्या कर पाते हैं और कौन सी प्लेसिंग ये लेके आते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो क्या जो कि आ रहा है दोस्तों Michal Krizo की तरफ से। तो भाई कहना पड़ेगा Michal Krizo में बहुत ही ज़्यादा जिगरा है। जब सभी एथलीट्स अपनी फिजिक दिखाने से डर रहे थे तो भाई Michal Krizo ने आते अपनी फिजिक शो कर दी और वहाँ पे गेस्ट पोजिंग दी। तो भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस लग रहे हैं। आप इनकी फिजिक देख सकते हो कितना ज़्यादा मास मॉन्स्टर ये लग रहे हैं, फाइबर क्लियर रूप से विजुअल हो रहे हैं। बाकी मुझे लगता है इनके साइज के मामले में कोई टक्कर दे पाएगा, बट इनकी पोजिंग थोड़ी सी अच्छी हो जाए तो मुझे लगता है अच्छी प्लेसिंग ये ला सकते हैं दोस्तों। बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों कमेंट्स करके आप जरूर बताएं।